नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव कुमार, विकास अधिकारी, आप सभी का ic 38 के ऑनलाइन सेशन में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि हम सभी को पता है, बीमा सलाहकार के रूप में जुड़ने से पहले हम सभी को irdai के द्वारा आयोजित ऑनलाइन परीक्षा को पास करना होता है। इसके लिए हमें ic 38 की जानकारी की आवश्यकता है। मुझे यह पक्का विश्वास है, अगर आप इस वीडियो को एक बार पूरी तन्मयता से आत्मसात करेंगे तो आप पहले ही प्रयास में ic 38 के एग्जाम को पास कर लेंगे। सबसे पहला सवाल उठता है कि बीमा का शुरुआत कैसे हुआ था, क्या वातावरण रहा होगा जिससे कि बीमा की आवश्यकता पड़ी। तो पूर्व के समय में व्यापार का माध्यम जल मार्ग था और जहाज का आकार काफ़ी छोटा हुआ करता था और समुद्र का आकार आज के जैसा ही बहुत ही बड़ा था। व्यापारी वर्ग नाव के नाव या जहाज के माध्यम से व्यापार करते थे। बीच रास्ते में उन्हें कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था, जैसे समुद्री लुटेरे लुटेरे से लूटे जाने का डर या आंधी तूफान में पड़ के नाव के डूबने का डर, जिससे उन्हें अपने लाभ तो होता नहीं था और पूंजी के भी जाने का खतरा बना रहता था, जिससे उन्हें बर्बादी का सामना करना पड़ता था। अगर मान लिया जाए सौ नाव या जहाज़ एक बार जो है व्यापार के लिए निकले, उसमें से सभी का नहीं लेकिन दो तीन का जरूर कुछ ना कुछ आकस्मिक घटना में जो है बहुत हानि हो जाता था, जिससे कि वो व्यापारी पुनः जो है व्यापार के लिए हतोत्साहित हो जाते थे। इसी को दूर करने के लिए लॉर्ड्स कॉफ़ी हाउस लंदन में एक मीटिंग बुलाई गई, जिसमें सभी व्यापारी वर्गों ने एक फंड का निर्माण किया, जिसमें कि सभी का सहयोग राशि लिया गया और यह कहा गया कि अगर किसी भी बुरे वक्त में किसी व्यापारी का अगर पूंजी का हानि होता है चोरी से, डाकुओं के द्वारा या प्राकृतिक घटनाओं से, तो उनके हानि की भरपाई के लिए हम लोग जो है इस फंड से उसकी मदद करेंगे और जिसका हानि नहीं होगा तो वो कुछ ना कुछ मुनाफा करके अपना जो है उनको कोई दिक्कत है ही नहीं। मतलब जिस पे खतरा है उस खतरे को दूर करने के लिए, ताकि हम जो है निश्चिंत से आगे भविष्य में काम कर सकें, इसके लिए एक फंड की निर्माण किया गया और उसी फंड से अब उसकी मदद की जाने लगी। इसमें सभी व्यापारिक वर्ग जिस हिसाब से जिसका पूंजी लगा हुआ होता था उस हिसाब से अपना इंश्योरेंस करा लेते थे। तो बीमा का शुरुआत लॉर्ड्स कॉफ़ी हाउस लंदन से हुआ और बीमा कराने से हुआ क्या कि चूँकि सभी व्यक्ति को हानि होता नहीं है, कुछ व्यक्ति को हानि होता है, तो उस हानि को जो है बहुत व्यक्ति मिलके जो भी और समूह में थे सब लोग मिलके बांट लेते थे। कुल मिलाकर कहने का ये मतलब है कि कुछ लोगों का हानि बहुत लोगों के द्वारा बांट लेना मतलब सौ की लाठी एक की बोझ।
इससे जो है लोग को अपने हानि के प्रति चिंता खत्म हो गई और लोग शांति मुक्त होके व्यापार करना शुरू किए। तो बीमा का यहाँ से परिभाषा निकला कि कुछ व्यक्ति का हानि बहुत लोगों के द्वारा बांट लेना। एक तरह से ये भी बोल सकते हैं कि पहले जो जोखिम पर्सनल सौ नाव अगर चला तो सौ नाव के प्रत्येक व्यक्ति का नाव और प्रत्येक व्यक्ति का टेंशन अपना अलग अलग था, लेकिन अब प्रत्येक नाव पे सभी लोग का टेंशन हो गया। मतलब कि जोखिम का भी हस्तांतरण हो गया। हम अपना जोखिम जो है दूसरे को दे दिए। आज के समय में जैसे हम अपना लाइफ इंश्योरेंस कराते हैं तो अगर हम बिना लाइफ इंश्योरेंस कराए अगर गुजर जाते हैं तो सारा रिस्क मेरे ऊपर है, मेरे परिवार के ऊपर है, मेरे परिवार को इसके एवज में कुछ भी मिलना नहीं है। तो इसके लिए हम अपना अगर इंश्योरेंस करवाए हुए हैं तो अगर हम मरते हैं तो मेरा जो है इंश्योरेंस की भरपाई जो है कंपनी करती है। इससे हुआ क्या कि हम अपना जोखिम जो है कंपनी को दे दिए। मतलब बीमा का परिभाषा ये भी हो सकता है कि बीमा का अर्थ यह है कि जिसमें कि हम अपना जोखिम का हस्तांतरण कर देते हैं, मतलब जोखिम हम अपने सर से दूसरे सर के ऊपर ट्रांसफ़र कर देते हैं, इसी को हम बीमा कहते हैं। तो बीमा जो है तीन प्रकार का होता है। पहला है जीवन बीमा, दूसरा गैर जीवन बीमा, तीसरा पुनर्बीमा। जीवन बीमा में हम मनुष्य का बीमा करते हैं। गैर जीवन बीमा में मनुष्य के अलावे जैसे मकान, वाहन, फसल, पशु आदि का बीमा। और पुनर्बीमा में बीमा कंपनी स्वयं ही अपना बीमा करा लेती है। किसी तरह की महामारी से निपटने के लिए अगर मान लिया जाए अभी कोरोना का समय चल रहा है, अगर बहुत सारे व्यक्ति इसमें मर जाएंगे तो बीमा कंपनी कहाँ से इन सारे व्यक्तियों की भरपाई करेगा। इसके लिए बीमा कंपनी भी किसी बड़े कंपनी से अपना इंश्योरेंस करा लेती है। अगर कभी ऐसी सिचुएशन आई तो वो उनको जो है पैसे से मदद करते हैं। तो बीमा कंपनी जिस बीमा में खुद का ही बीमा करा ले उसको कहते हैं पुनर्बीमा। चूँकि हम लोग का मूल उद्देश्य है जीवन बीमा के बारे में समझना, तो फिर हम लोग जीवन बीमा को भी तीन भाग में बांटते हैं। पहला है अवधि बीमा, जिसको टर्म इंश्योरेंस कहते हैं। दूसरा शुद्ध बंदोबस्ती बीमा, जिसको प्योर इंडोमेंट कहते हैं। और तीसरा है बंदोबस्ती बीमा, जिसको इंडोमेंट कहते हैं। अवधि बीमा में सिर्फ मरने के बाद फायदा होता है। मतलब है कि इसमें अगर अवधि मान लेते हैं कि 20 साल के लिए हम इंश्योरेंस लिए हुए हैं, 20 साल तक हम पैसा दे रहे हैं, और अगर 20 साल तक हमको कुछ भी नहीं हुआ तो रिटर्न में हमको कुछ भी मिलता नहीं है। और अगर 20 साल के पहले कभी भी हमको कुछ हो जाता है तो जितना का हम बीमा धन लिए हुए होते हैं वो मेरे परिवार को मिल जाता है। कहने का कुल मतलब हुआ कि इसमें सिर्फ रिस्क कवर है, इसमें बचत का कोई तत्व है नहीं, सिर्फ जोखिम सुरक्षा है। ठीक है।
दूसरा है शुद्ध बंदोबस्ती बीमा, जस्ट इसका अपोजिट है। अगर बीमा अवधि में हम अगर मर जाते हैं तो हमें कोई बेनिफिट नहीं होता है, और अगर बीमा अवधि में हम नहीं मरते हैं, बीमा अवधि के समाप्ति के बाद हमें बहुत सारा पैसा वापस मिलता है। मतलब इसमें सिर्फ और सिर्फ बचत का बात है, रिस्क कवर इसमें नहीं लिया जाता है। सिर्फ इसका मतलब है जिंदा रहने में इसमें फायदा है। और बंदोबस्ती बीमा, बंदोबस्ती बीमा में इन दोनों बीमा का समायोजन किया गया है, मतलब इसमें मरने या जिंदा रहने दोनों में ही कस्टमर को फायदा होता है। इसमें जोखिम सुरक्षा भी है और बचत का तत्व भी है। मतलब क्या हुआ, अगर हम 20 साल के लिए बीमा लिए हुए हैं, इस बीच में अगर हमारी किसी दुर्घटना या आकस्मिक मृत्यु हमारी हो जाती है तो मेरे परिवार को मृत्यु दावा मिल जाएगा। और अगर हमारी मृत्यु नहीं भी होती है, हम पूरा बीमा अवधि तक जिंदा रहते हैं और पैसा देते रहते हैं, तो अंतिम में हम, मेरे परिवार को और हमको बोनस सहित पैसा वापस भी मिलेगा, सूद सहित पैसा वापस भी मिलेगा। मतलब सुरक्षा, जोखिम सुरक्षा और बचत दोनों है। तो इस हिसाब से सबसे ज़्यादा फ़ायदा तो आप लोग को लग रहा होगा कि बंदोबस्ती बीमा में है, तो ज़्यादा फ़ायदा है मेरे भाई, तो ज़्यादा पैसा आपको देना है। तो सबसे महंगा बीमा कौन सा होगा? बंदोबस्ती बीमा। और सबसे सस्ता बीमा, चूँकि अवधि बीमा बिना मरे आपको कुछ मिलना नहीं है, इसके लिए सबसे सस्ता बीमा हम जो है अवधि बीमा को कहते हैं। ये क्वेश्चन आजकल आ रहा है। अब उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं कि स्वास्थ्य बीमा किसे कहते हैं। बीमारी खर्च के लिए जो बीमा कराते हैं उसको स्वास्थ्य बीमा कहते हैं। बच्चे के लिए जो बीमा कराते हैं उसको बाल योजना कहते हैं। ऐसा बीमा जिसमें कि हमारा जोखिम सुरक्षा हमारे अंतिम सांस तक हो, उसको आजीवन बीमा कहते हैं। ऐसा बीमा जिसमें कि हमको साल दर साल या पर मंथ पेंशन प्राप्ति हो, उसे पेंशन प्लान या एन्युटी बीमा कहते हैं। ऐसा प्लान जिसमें कि हमको हर साल किस्त भी देना पड़ता है और कुछ कुछ साल में बीच बीच में हमको कुछ पैसा का वापस वापसी भी होता है, और अंत में जब पैसा मेरा पुरता है तो उस समय भी पैसा मिलता है। तो ऐसे बीमा को हम लोग मनी बैक या धन वापसी बीमा कहते हैं। और ऐसा बीमा जिसमें कि रुपया आपका बीमा कंपनी लेती है, लेकिन वो सारा रुपया आपका शेयर मार्केट में लगा दिया जाता है, तो वैसे बीमा को यूलिप कहते हैं, यूनिट लिंक्ड पॉलिसी। यूलिप का मतलब ही हुआ कि वह बीमा जो शेयर से संबंधित है उसे यूलिप कहते हैं। अब हम लोग आते हैं कि बीमा कंपनी और ग्राहक और agent, ये तीनों क्या हुआ। तो बीमा कंपनी हुआ है जिसमें कि जिसके पास बीमा है, मतलब रिस्क कवर है, और कस्टमर वह हुआ जिसके पास रुपया है, वह जोखिम सुरक्षा चाहता है।
लेकिन ना बीमा कंपनी कस्टमर के पास डायरेक्ट जा पाती है, ना ही कस्टमर डायरेक्ट बीमा कंपनी के पास आएगा। तो इन दोनों का जो है मध्य का जो कड़ी होगा उसी को agent कहते हैं। मतलब बीमा कंपनी और कस्टमर के आपस में आवश्यकताओं की अदला बदली ही जो कराता है, जो बीच का माध्यम होता है उसको agent कहते हैं। अब हम लोग बीमा के महत्वपूर्ण चरण का चर्चा करेंगे। बीमा बीमा सबसे पहले बीमा कंपनी के पास होती है। उसके बारे में सारा जानकारी agent लेके कस्टमर के पास, ग्राहक के पास जाता है, जिसको कि प्रस्तावक भी कहते हैं। प्रस्तावक इससे सहमत होता है, agent उनको बताते हैं कि ये ये बीमा है, उसमें जो है कस्टमर उससे सहमत होता है, तो कस्टमर से वह प्रस्ताव पत्र या आवेदन पत्र और रुपया लेके फिर जो है बीमा कंपनी के पास इसको जमा करवाते हैं। बीमा कंपनी में एक व्यक्ति होता है जिसको बीमांकनकर्ता कहते हैं। वह यह निर्णय लेता है प्रस्ताव पत्र के आधार पर। प्रस्ताव पत्र में जो भी आवेदक के द्वारा जानकारी दी गई है उसको पढ़कर यह निर्णय लेता है कि इन व्यक्ति, इस व्यक्ति को बीमा देना है कि नहीं देना है। अगर बीमा नहीं देना है तो कस्टमर का पैसा वापस कर दिया जाता है, और अगर बीमा देना है तो एक रसीद कटता है जिसको कहते हैं हम लोग F P R. F P R का मतलब हुआ प्रथम किस्त रसीद, मतलब पहली बार जो रसीद कटेगा उसको कहेंगे प्रथम किस्त, और चूंकि रसीद है तो रसीद हुआ, तो प्रथम किस्त रसीद कटा। इसको इंग्लिश में कहना है फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट। प्रथम किस्त रसीद कटने का मतलब यह होता है कि आपका बीमा स्वीकार कर लिया गया, आपका आवेदन पत्र स्वीकार कर लिया गया और आज से आपका जोखिम शुरू हो गया। एफपीआर कटने के अगले सेकंड भी अगर कस्टमर की मृत्यु हो जाती है तो उसको बीमा कवर पूरा का पूरा मिलेगा, जितना का बीमा धन था वो उसके परिवार को मिल जाएगा। एफपीआर कटने के कुछ दिन के बाद बॉन्ड पेपर आता है जिसको हम लोग कहते हैं पॉलिसी दस्तावेज। बॉन्ड पेपर में बीमा से संबंधित सारा जानकारी लिखा हुआ होता है, किस नियम का आपको पालन करना है, कितने का बीमा हुआ था, क्या आपका उम्र था, हर सारा चीज लिखा हुआ होता है, क्या आपको मिलना है। अब कस्टमर के पास जो है पंद्रह दिन का मोहलत होता है, पंद्रह दिन का जो है बीमा कंपनी टाइम देती है। आप पंद्रह दिन में यह बॉन्ड पेपर पढ़ के आश्वस्त हो लें कि आपको यह बीमा लेना है कि नहीं लेना है, रखना है कि नहीं रखना है। अगर कस्टमर को यह बीमा नहीं पसंद आता है तो वो पंद्रह दिन के अंदर में, जिसको कि हम लोग फ्री में देखो अवधि या free look period, cooling off period कहते हैं, इस पंद्रह दिन के अवधि में बॉन्ड पेपर प्राप्त होने से पंद्रह दिन की अवधि में बीमा कंपनी के पास बॉन्ड पेपर जमा करके अपना हंड्रेड परसेंट पैसा वापस ले सकता है।
और अगर इस पंद्रह दिन के अवधि में कस्टमर जो है बीमा वापस करके पैसा अपना नहीं लेता है तो इसका मतलब यह माना जाता है कि कस्टमर को बीमा पसंद है और तब इसके बाद हर साल, हर महीना जब भी उसका किस्त का डेट है, वो अपना किस्त या प्रीमियम देंगे। और जब प्रीमियम देंगे तो एक रसीद कटेगा जिसको कहते हैं नवीनीकरण रसीद। हर साल जिस डेट को वो पैसा देता है, कस्टमर जिस डेट को पैसा देता है कंपनी को, उस डेट को कहेंगे देय तिथि, ड्यू डेट। अब मान लेते हैं कि जिस डेट को कस्टमर को पैसा देना है, उस डेट में कस्टमर के पास पैसा है ही नहीं, तो क्या होगा, उसका बीमा खत्म हो जाएगा? नहीं, उसको पुनः तीस दिन का मोहलत दिया जाएगा। अगर बीमा सालाना, अर्धवार्षिक, तिमाही है तो तीस दिन का मोहलत दिया जाएगा, जिसको कहते हैं अनुग्रह अवधि। इस मोहलत का यह महत्व है कि अगर कोई व्यक्ति एक तारीख को, एक जनवरी को बीमा का भुगतान करता था, किस्त का भुगतान करता था, और अगर एक जनवरी को उसके पास पैसा नहीं है तो वह तीस दिन के अंदर, मतलब इकतीस जनवरी तक अगर वह बीमा कंपनी को पैसा दे देता है तो कस्टमर को किसी तरह का फाइन नहीं देना होगा और उसका बीमा जो है किस्त ले लिया जाएगा। और इस बीच में अगर कस्टमर की मृत्यु भी हो गई तो एक किस्त काट कर सारा पैसा उसके परिवार को दिया जाएगा। मतलब रिस्क कवर आपका जो है बंद नहीं होता है अनुग्रह अवधि में अगर आप पैसा नहीं भी देते हैं तो। अब है कि पूरा अनुग्रह अवधि खत्म हो गया, तीस दिन का जो मोहलत मिला हुआ था खत्म हो गया था। मासिक में पंद्रह दिन का अनुग्रह अवधि होता है, लेकिन परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सिर्फ अनुग्रह अवधि सीधा तीस दिन याद रखेंगे, क्योंकि यही पूछता है। तो अनुग्रह अवधि में पैसा जो है नहीं दिया तो इसका मतलब माना जाता है कि आप जो है संविदा को, कॉन्ट्रैक्ट को वायलेट कर रहे हैं, तो आपका पॉलिसी व्यपगत हो जाता है। व्यपगत होने का मतलब है कि पॉलिसी बंद हो गया, तो पॉलिसी बंद हो गया तो जोखिम सुरक्षा भी बंद हो गया। तो अगर कस्टमर उसके बाद चाहता है कि मेरा जोखिम सुरक्षा पुनः शुरू हो जाए तो जो बकाया किस्त है प्लस जो उसमें फाइन लगा हुआ है वो सारा का सारा जमा करके कस्टमर अपना बीमा फिर से पुनर्जीवन, मतलब उसको फिर से जीवित कर सकता है। और अगर एक टाइम फ्रेम में वो अपना बीमा पुनर् पुनर्जीवन के लिए अप्लाई नहीं करता है तो उसका बीमा एक चुकता मूल्य प्राप्त कर लेगा कि कंपनी उसको नोटिस भेज देगी कि आप जो है ये बीमा चला चलाने में सक्षम नहीं है, आपका ये पैसा बनता है, पैसा बॉन्ड पेपर दे के पैसा अपना लेके वापस चले जाइए और आपका बीमा सदा के लिए बंद हो जाता है। दूसरी स्थिति होती है कि हम बीमा चला रहे हैं और हमको बीच में किसी तरह के आर्थिक आवश्यकता हो गई और हमको पैसा ऋण लेना है तो हम बॉन्ड पेपर जमा करके पैसा ऋण ले सकते हैं। तो जब पैसा ऋण लेंगे बीमा कंपनी से तो हमें किस्त तो जो देना था पहले वो तो देना ही है, प्लस में सूद देना होगा जो कि हम लोन के रूप में लिए थे। और अगर हम किस्त और सूद देना बंद कर देते हैं तो इसमें भी मेरा बीमा जो है बंद हो जाता है, जिसको कहते हैं मोचन निषेध। और तीसरा अवस्था है कि हमको लग रहा है कि हम आगे भविष्य में बीमा चलाने में सक्षम नहीं हैं और पैसे की आवश्यकता है तो हम सारा का सारा बीमा बॉन्ड पेपर जो है कंपनी के पास सदा के लिए दे देते हैं, जिसको कहते हैं समर्पण या सरेंडर। बॉन्ड कंपनी के पास दे दिया और जितना पैसा मेरा बनता है सारा का सारा पैसा हम वापस ले लिए। अब है कि ना ही मेरा पॉलिसी अनुग्रह अवधि में हम पैसा अगर हम समय से दे रहे हैं, अनुग्रह अवधि में पैसा अगर नहीं देंगे तो मेरा पॉलिसी व्यपगत हो जाएगा। अगर हमको कभी ऋण लेने का ज़रूरत है तो बॉन्ड पेपर गिरवी रख के ऋण ले सकते हैं, या तो बॉन्ड पेपर सा, सारा का सारा दे के हम जो है अपना पॉलिसी सरेंडर कर सकते हैं। इन तीनों के अलावा भी दो सिचुएशन होता है कि बीमा अवधि में हो सकता है कि हमारी मृत्यु हो जाए, तो जब अगर बीमा अवधि में हमारी मृत्यु हो जाएगी तो हमारे नॉमिनी का दावा होगा बीमा कंपनी पे, जिसको कहते हैं मृत्यु दावा। और अगर बीमा अवधि तक हम जीवित रह गए तो अंतिम में जो हमको पैसा मिलना है वो होता है परिपक्वता दावा। परिपक्वता दावा हुआ कि अपना सूद समेत जो भी पैसा जमा किया हम अपना वापस ले लिए। अब हुआ कि मृत्यु दावा, परिपक्वता दावा या किसी तरह का जो पैसा हम दिए कंपनी को वो वापस करने में आनाकानी करे, या तो हमको कुछ नियम कानून समझने में गलती हो गया और हम कुछ ज़्यादा मांग रहे हो, तो इसका विवाद का निपटारा करने के लिए हम कहाँ जाएंगे? अगर बीमा कंपनी हमको इनकार कर देगी हमारे पैसा देने के लिए, तो विवाद का निपटारा के लिए हम लोग जो है दो जगह जा सकते हैं, एक तो बीमा लोकपाल, एक तो उपभोक्ता मंच। बीमा लोकपाल में जो है सिर्फ बीमा से संबंधित चीज़ों की सुनवाई होती है और यह 20 लाख तक की सुनवाई कर सकती है। इसका सुनवाई का समय सीमा 90 दिन का है। और उपभोक्ता मंच में बीमा के साथ साथ अन्य सभी चीज़ों का सुनवाई किया जाता है। उपभोक्ता मंच को तीन भाग में बांटा गया, जिला मंच, राज्य मंच, राष्ट्रीय मंच। जिला मंच में 20 लाख तक का सुनवाई होता है, जैसा कि बीमा लोकपाल में होता था। राज्य मंच में 20 लाख से अधिक और 100 लाख तक का सुनवाई होता है और राष्ट्रीय आयोग में 100 लाख से अधिक का सुनवाई होगा। एक चीज़ यहाँ पर स्पष्ट करना है बंधु कि अगर 20 लाख तक का कोई बीमा विवाद है तो वो आप जिला मंच में सुलझाएंगे, और 100 लाख तक का बीमा विवाद राज्य मंच में और 100 लाख से अधिक का बीमा विवाद राष्ट्रीय मंच में। जैसे कि मान लिया जाए 80 लाख का है तो वो राज्य मंच में होगा, 100 लाख का है तो राज्य मंच में होगा, 20 लाख का है तो जिला मंच में होगा। और इन सभी को 30-30 दिन का जो है समय दिया गया है।
विवाद सुलझाने के लिए। तीस दिन में उनको हर हाल में जो है विवाद का निपटारा कर देना। अगर कोई व्यक्ति राज्य मंच से अपना केस हार जाता है तो वो निःशुल्क जिला राष्ट्रीय मंच में जा सकता है या जिला मंच में आ रहा है तो राज्य मंच में जा सकता है। शिकायत करने में किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं लगता है। अब हम लोग आते हैं कि भारत में जो है सबसे पहले जो है बीमा कंपनी का कौन सा बीमा कंपनी आया? तो भारत में सबसे पहला बीमा कंपनी ओरिएंटल लाइफ इंश्योरेंस है। इसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका है ओ फॉर ओल्ड, ओल्ड मतलब पुराना, इसलिए ऐसा कंपनी जिसके आगे में ओ लगा हुआ हो, ओरिएंटल के आगे में ओ लगा हुआ है, तो अगर ऑप्शन में ओ लगा हुआ देखेंगे तो उसको हम लोग अगर याद नहीं है तो मार देंगे, मतलब सबसे पुराना बीमा कंपनी ओरिएंटल लाइफ इंश्योरेंस। दूसरा है कि ऐसा बीमा कंपनी जो सबसे पुराना हो और आज भी चल रहा हो, वो कंपनी है नेशनल लाइफ इंश्योरेंस। तो अब आप लोग बताइए कि हम रहें ना रहें, आप रहें ना रहें, हमारा देश तो सब दिन रहेगा। तो मतलब है कि सबसे पुराना कौन है? हम आप नहीं, देश है। तो ऐसा बीमा कंपनी जिसमें नेशनल लगा हुआ हो, नेशन लगा हुआ हो, वह बीमा कंपनी सबसे पुरानी बीमा कंपनी है जो सदा से है, मतलब शुरुआत से ही बना हुआ है। अब हम लोग कुछ टर्मों की परिभाषा जान लेते हैं। प्रस्तावक, प्रस्तावक उस, उसको कहते हैं जो कि बीमा लेने के लिए आवेदन करता है और पैसा बीमा कंपनी को देता है, मतलब agent के माध्यम से बीमा कंपनी के पास जमा करता है। प्रस्ताव पत्र, बीमा लेने के लिए जो है एक आवेदन पत्र जिस पे हस्ताक्षर करके प्रस्तावक देता है उसको कहते हैं प्रस्ताव पत्र। पॉलिसी धारक, जिसके नाम से पॉलिसी किया गया है उसको कहते हैं पॉलिसी धारक। बीमाकर्ता, बीमा कंपनी को ही बीमाकर्ता कहते हैं। अभिकर्ता, जैसा कि हम लोग पढ़ ही रहे हैं, अभिकर्ता बनने के लिए agent को अभिकर्ता कहते हैं। बीमा धन, जितने का रिस्क कवर लिया गया, जितने का जोखिम सुरक्षा लिया गया है उसको कहते हैं बीमा धन। प्रीमियम, किस्त को कहते हैं जो कि सालाना, मासिक, अर्धवार्षिक हम लोग जमा करते हैं। नामिती, नॉमिनी को कहते हैं, नामांकन को, जैसे कि अगर हम बीमा अवधि में मर जाते हैं, मेरे मरने के बाद जिसको भी पैसा मिलता है उसको नामिती या नामांकन कहते हैं। नामा, नामिती का धारा थर्टी नाइन है। इसको याद करने का एक आसान सा तरीका है। नामिती या नॉमिनी में, नामिती में नौ शुरू में रहता है, नॉमिनी में भी नौ, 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 एन शुरू में रहता है। उसी तरह धारा उनचालीस में अंतिम में नाइन लिखा हुआ है, जिसको हिंदी में कहते हैं नौ, और नामिती या नामांकन में भी नौ लिखा हुआ है शुरू में और थर्टी नाइन में अंतिम में, तो नामांकन का धारा थर्टी नाइन हो गया।
उसके बाद आते हैं आरोहक। आरोहक है कि जैसा कि हम लोग सामान्य बोलचाल में कहते हैं कि lic आप लोग कराइए और अगर एक्सीडेंट में मरिएगा तो दुगना पैसा मिलेगा, तो वो दुगना पैसा इंश्योरेंस में आरोहक लगाने से होता है, राइडर लगाने से होता है। मतलब क्या हुआ कि उसके लिए अतिरिक्त कुछ शुल्क लिया जाता है। तो अतिरिक्त शुल्क लेने के बाद अतिरिक्त जो जोखिम सुरक्षा होता है उसी को कहते हैं आरोहक। उसके बाद दावा। दावा दो प्रकार का होता है, एक हुआ मैच्योरिटी क्लेम, एक डेथ क्लेम, एक मृत्यु दावा, एक परिपक्वता दावा। अगर हम बीमा अवधि तक जीवित रह गए तो परिपक्वता दावा लेंगे और बीमा अवधि के बीच में अगर हमारी मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु दावा लेंगे। जोखिम, जिससे आर्थिक नुकसान हो उसको जोखिम कहते हैं। आपदा, जिस कारण से नुकसान हो, जिस कारण से आर्थिक नुकसान का जो कारण होता है उसको आपदा कहते हैं। सर्वेयर, अगर किसी व्यक्ति का मृत्यु हो गया और अपना डेथ क्लेम कंपनी के पास दिया है तो उसका तो जांच होना आवश्यक है। तो जो व्यक्ति जांच करने के लिए आता है कि व्यक्ति सही में मरा है कि नहीं मरा है, तो उसको हम लोग सर्वेयर कहते हैं। चिकित्सा रेफरी, बीमा होने से पहले जिस व्यक्ति का बीमा होना है उसका जो मेडिकल चेकअप करता है, चिकित्सा जांच करता है, उस टीम को चिकित्सा रेफरी कहते हैं। बीमांकन करता, ऐसा व्यक्ति बीमा कंपनी का वह व्यक्ति जो कि यह निर्णय लेता है कि इस व्यक्ति को बीमा देना है कि नहीं देना है, उसको बीमांकन करता या अंडरराइटर कहते हैं। एक्चुरी, जैसे कि मोटरसाइकिल जो है इंजीनियर बनाते हैं, उसी तरह से बीमा का बोनस का गणना या किस्त का गणना, मतलब बीमा का जो बना बनाता जो है बीमा, उस व्यक्ति को एक्चुरी कहते हैं। परम सद्भावना, ये हुआ उत्तम विश्वास का सिद्धांत, या हम लोग अपने भाषा में ये भी बोल सकते हैं आंख मूंद के विश्वास करना। मतलब कस्टमर प्रस्ताव पत्र में अपने बारे में जो भी जानकारी लिख के देता है, अगर वो गांजा पीता है और लिख के देता है गांजा नहीं पीते हैं, तो कंपनी मान लेती है कि ये व्यक्ति गांजा नहीं पीता है। और दूसरा बात, अगर कंपनी लिख के देता है कि आपके मरने के बाद हम जो है 200 करोड़ रुपया देंगे, तो वो तो अभी कुछ दिख नहीं रहा है, और मरने के बाद कौन आता है देखने के लिए। लेकिन कस्टमर भी कंपनी पे पूरा विश्वास करता है कि मेरे साथ अगर ऐसा कोई घटना होगा तो कंपनी हमारा जोखिम सुरक्षा करेगी। तो कंपनी पे कस्टमर का भी विश्वास होता है, मतलब आपस में दोनों का विश्वास ही परम सद्भावना है। क्षतिपूर्ति, क्षतिपूर्ति का मतलब हुआ कि अगर हम कोई सामान मेरे पास है, अगर उसका नुकसान हो जाए तो उसका जो हम लोग पूर्ति कर देते हैं तो उसी को कहते हैं क्षतिपूर्ति। जैसे मेरे पास सौ रुपया था और वो खो गया, और कोई व्यक्ति जिससे कि हम इंश्योरेंस अपना सौ रुपया करवाए थे, सौ रुपया के बदले हम लोग को सौ रुपया दे दिया, तो मेरा जो क्षति हुआ था हमारा जो है उसका भरपाई हो गया, इसी को कहते हैं क्षतिपूर्ति। लेकिन जीवन बीमा के टर्म में क्षतिपूर्ति नहीं मिलता है। कारण क्या है कि हम किसी भी व्यक्ति के बदले किसी को भी कितना भी रुपया दे दें, लेकिन उस व्यक्ति के जगह का भरपाई हम लोग नहीं कर पाएंगे। इसलिए बीमा, जीवन बीमा के संबंध में क्षतिपूर्ति देना संभव नहीं है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति का इमोशनल अटैचमेंट प्रत्येक व्यक्ति के साथ अलग-अलग होता है। बीमा योग्य हित, इसका शाब्दिक अर्थ यही है कि आप किसके किसके लिए बीमा कर सकते हैं। मतलब ऐसा व्यक्ति आप बीमा उसी के लिए कर सकते हैं जिसके मरने से आपको हानि हो और जिसके जिंदा रहने से आपको लाभ हो। ऐसा व्यक्ति परिवार में हम स्वयं हुए, मेरे मरने से आकस्मिक हानि हो जाएगी परिवार को, हमारे माता पिता, हमारी पत्नी, बाल बच्चे और पत्नी के माता पिता मतलब हमारे सास ससुर। इसमें क्वेश्चन आता है कि निम्न में से किसका बीमा आप खरीद सकते हैं, तो उसमें एक ऑप्शन रहता है कि रमेश अपने मित्र का बीमा या श्याम अपने मित्र, तो मित्र का बीमा आप नहीं खरीद सकते हैं। हम सिर्फ और सिर्फ अपना, अपनी पत्नी का, माता पिता का, सास ससुर का और बाल बच्चे का बीमा खरीद सकते हैं। और एक व्यापारिक साझेदार का भी बीमा जिसके साथ हम व्यापार करते हैं उसका भी बीमा हम लोग ले सकते हैं। या किसी कंपनी में कोई कर्मचारी काम करता है तो उसका भी बीमा बीमा कंपनी कर सकती है कंपनी के बिहाफ में। उसके बाद हम लोग आते हैं संविदा। बीमा कंपनी और पॉलिसी धारक के बीच कानूनी समझौता होता है जिसको कि बीमा कहते हैं। बीमा एक तरह का संविदा है। एफपीआर, इसको इंग्लिश में कहते हैं फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट, प्रथम किस्त रसीद, जो कि जोखिम शुरू होने का प्रमाण है। अगर किसी का एफपीआर कट गया तो इसका मतलब उसका रिस्क कवर शुरू हो गया। देय तिथि, जिस तिथि को किस्त देना होता है कंपनी को कस्टमर के द्वारा, उस तिथि को कहते हैं देय तिथि। अनुग्रह अवधि, देय तिथि में अगर कस्टमर के पास पैसा नहीं है तो उसको प्रीमियम जमा करने के लिए अलग से जो है समय दिया जाता है, तीस दिन का। मूलतः यही याद रखना है, तीस दिन। तीस दिन का जो है अनुग्रह अवधि में, अनुग्रह अवधि तीस दिन का होता है और तीस दिन के अंदर कभी भी बीमा कंपनी को पैसा जमा किया जा सकता है, जिसमें किसी तरह का फाइन नहीं लगता है और हमारा जो है पॉलिसी उसी रूप से चालू रहता है। मतलब अनुग्रह अवधि प्रीमियम देने के लिए मिलने वाला कस्टमर को मोहलत।
व्यपगत, अगर कोई व्यक्ति अनुग्रह अवधि में पैसा जमा नहीं करता है, किस्त नहीं देता, तो उसका पॉलिसी व्यपगत हो जाता है, जिसको कहते हैं कालातीत होना, मतलब पॉलिसी बंद हो जाता है। व्यपगत पॉलिसी को हम लोग बकाया जितना भी किस्त था प्लस उसमें सूद जो लगा सब कुछ जमा करके फिर से जो है उसको शुरू करते हैं, फिर से उसको चालू करवाते हैं, उसी को कहते हैं पुनर्जीवन। और पॉलिसी दस्तावेज में मान लिया जाए जिस समय हम लोग बीमा करवाए उस समय कहीं कुछ गलत भरा गया था, जिस कारण से हमारा जो है अगर मान लिया जाए अंजलि कुमारी के नाम से हमको रसीद कटाना था और अंजलि का जो है स्पेलिंग ए के जगह टी हो गया, तंजलि हो गया, तो चूंकि हमने सारा कागजात सही दिया होता तो फिर भी मेरा नाम जो है गलत हो गया, तो उसी नाम का जो है शुरुआत सुधार करना, या मान लिया नोम नॉमिनी में जो है हम उस समय अपने बच्चे का नाम दिए थे तो अब मेरा मन हुआ कि हम अपने माता पिता का नाम दे दें, तो नॉमिनी में सुधार करना मतलब पॉलिसी दस्तावेज में किसी तरह का भी सुधार अगर हम करवाते हैं तो उसको कहते हैं पृष्ठांकन। उसके बाद एक है समानुदेशन, जो कि हर एग्जाम में पूछना ही पूछना है। जैसे कि हम लोग एक उदाहरण से समानुदेशन को समझते हैं कि हम लोगों के पास अगर सोना है, सिकरी है, तो उसका कुछ मूल्य होता है। तो जिस समय सिकरी हमारे पास है तो उसका जो है हम लोग अपना यूज करते हैं, उसका मालिक हम हैं। लेकिन कल दिन अगर किसी तरह का ज़रूरत हुआ, समस्या हुआ, तो हम उस सिकरी को सोनार के पास गिरवी रख के उस पर पैसा ले सकते हैं। तो जो सोनार के पास गिरवी जब रखे सिकरी को, तो उसका जो वैल्यू है सिकरी का उसके बराबर से कम, सिकरी के वैल्यू से कुछ कम जो है हमको पैसा दे देता है सूद पे, मतलब ऋण स्वरूप दे देता है। अब जिस समय सिकरी हमारे पास था तो उसका मालिक हम थे, लेकिन जब वो सोनार के पास चला गया तो सारा का सारा मालिक सोनार हो गया, जब तक कि हम वो सिकरी पूरा का पूरा पैसा जमा करके वापस ना करा लें। इसी तरह से बीमा में भी होता है कि जब तक मेरे पास बॉन्ड पेपर है उसका मालिक हम हैं, और अगर बॉन्ड पेपर हम ऋण लेने के उद्देश्य से अगर बीमा कंपनी या किसी तीसरे व्यक्ति के नाम से हस्तांतरित कर देते हैं तो उसका मालिक वो हो जाता है। इसी प्रक्रिया को हम लोग समानुदेशन कहते हैं। मतलब पॉलिसी का जो भी अधिकार था वो जो है दूसरे के नाम पे हस्तांतरित कर देना, मतलब पॉलिसी का मालिक अब हम नहीं होके कोई दूसरा व्यक्ति या कंपनी हो जाता है, तो उसी को कहते हैं समानुदेशन। समानुदेशन हम किसी भी व्यक्ति या संस्था के नाम से कर सकते हैं। इसका धारा अड़तीस है। इसको याद रखने का एक आसान तरीका है कि नामांकन का धारा हम लोग देखे थे कि शुरू में नौ है और उनचालीस के अंतिम में नौ है, तो नामांकन का धारा उनचालीस। तो हम लोग जो है एक चीज़ करते हैं कि अगर हम लोग को किसी तरह का ज़रूरत, ऋण कब लेते हैं, ऋण कब लेते हैं, जबकि हमको किसी तरह का ज़रूरत होता है।
ठीक है, कभी घटा, कुछ हमको घटा हुआ तभी ऋण लेते हैं। तो उनचालीस में एक घटा देंगे तो अड़तीस हो जाता है, मतलब दो ही धारा याद रखना, एक उनचालीस में नामांकन और अड़तीस में समानुदेशन। तो समानुदेशन का धारा अड़तीस। समानुदेशन में एक बात स्पष्ट हो लेना है, अगर समानुदेशन किया हुआ है मेरा पॉलिसी, उस दरमियान में अगर हमारी मृत्यु हो जाती है तो पैसा जिसके नाम से हम समानुदेशन किए हुए हैं उसी व्यक्ति को मिलेगा, न कि हमारे नॉमिनी को मिलेगा। या मेरा पैसा पूर्व भी जाता है, पूरा का पूरा बीमा अवधि पूर्व भी जाता है और हमने अपना जो है बॉन्ड नहीं छुड़वाया है, तो भी सारा का सारा पॉलिसी का जो है मालिक संबंधित व्यक्ति या कंपनी होंगे। अब लोग, हम लोग आते हैं कि समर्पण पे। हमें लग रहा है कि पॉलिसी हम जो है आगे नहीं चला पाएंगे और पैसा की आवश्यकता है, तो हम लोग अपना बॉन्ड पेपर सदा के लिए बीमा कंपनी के पास जमा करके सारा पैसा निकाल सकते हैं, जिसको समर्पण कहते हैं। यह पॉलिसी शुरू होने के दो वर्ष बाद ही कर सकते हैं, या समानुदेशन, समर्पण या ऋण कुछ भी जो है पॉलिसी शुरू होने के दो वर्ष बाद ही कर सकते हैं। उसके बाद है कि पॉलिसी व्यपगत हो गया, मतलब पॉलिसी अगर किसी का बंद है और वह उसे पुनर्जीवन भी नहीं करा रहा है, तो एक अवस्था आती है जिसमें कि बीमा कंपनी उसका एक निश्चित राशि घोषणा कर देती है और पॉलिसी सदा के लिए बंद कर देती है, तो उसको कहते हैं चुकता मूल्य। और अगर हमको कभी जो पैसे की आवश्यकता होती है तो बॉन्ड पेपर गिरवी रख के, मतलब समानुदेशन करके हम उस पर जो है पैसा उठाते हैं, उसको कहते हैं ऋण लेना या लोन लेना। लोन लेने के बाद अगर हम ब्याज और किस्त नहीं देते हैं तो उसको क्या कहते हैं, कुछ तो एक अवस्था ऐसा आएगा कि ऋण लेने के बाद अगर हम ब्याज और प्रीमियम नहीं देते हैं तो हमारा बीमा जो है सदा के लिए बंद हो जाता है, जिसको मोचन निषेध कहते हैं। ऐसा बीमा जिसका कि बीमा धन और किस्त जो है बहुत कम होता है उसको लघु बीमा कहते हैं। लोकपाल, जैसे कि पूर्व में हम लोग पढ़े हैं कि लोकपाल में हम लोग बीमा से संबंधित चीज़ों का शिकायत करते हैं, जिसका कि निपटारा लोकपाल नब्बे दिन में कर देता है और मैक्सिमम बीस लाख तक के शिकायत का निपटारा करता है। उसके बाद हम लोग आते हैं भौतिक जोखिम और नैतिक जोखिम पर। भौतिक जोखिम ऐसा जोखिम जिसके बारे में बीमा कंपनी को जानकारी है, जैसे कि मोटरसाइकिल कोई व्यक्ति चलाता है तो एक्सीडेंट हो सकता है, कोई व्यक्ति है तो उसको बीमारी हो सकता है, मर सकता है।
तो ऐसा सारा जोखिम को भौतिक जोखिम कहेंगे। और ऐसा जोखिम जिसके बारे में कि कंपनी को नहीं पता, जिस समय बीमा कराए थे, कोई व्यक्ति शराब पीता था और बीमा कंपनी को बताया हुआ है कि भाई हम जो है कुछ नहीं पीते खाते हैं, तो शराब पीने से अगर लीवर की समस्या हो जाती है तो उससे वो व्यक्ति मर जाता है, तो इसमें भी जोखिम है। तो ऐसा ऐसा तो कंपनी को पता पहले से नहीं था। मतलब भौतिक जोखिम वह है जिसके बारे में कंपनी को पहले से पता है और नैतिक जोखिम वह है जिसके बारे में कंपनी को नहीं बताया गया, जैसे कि जुआ खेलना, शराब पीना, मतलब जानबूझ के अपने जो है जीवन को रिस्क में देना। मतलब इंश्योरेंस करा लिया और हम लोगों को लगता है कि अगर हम मर जाएंगे तो हमारे परिवार को इतना पैसा मिल जाएगा, इसके लिए मरना ही आवश्यक है। उसके लिए तरह तरह का प्रपंच करना, जानबूझ के एक्सीडेंट कर लेना, बहुत ज़्यादा शराब का सेवन करना, जुआ खेलना, चोरी डकैती करना, ये सारा का सारा नैतिक जोखिम के अंतर्गत आता है। बचत उत्पाद, हम अपना पैसा जहां भविष्य के लिए जमा करते हैं उसको कहते हैं बचत उत्पाद। जैसे बैंक में, डाकघर में, एमएफ में, बीमा में, सोना चांदी, जमीन खरीदने में। मानव इकाई मूल्य, किसी भी व्यक्ति के वार्षिक आमदनी का 10 से 20 गुना मानव इकाई मूल्य होता है। मतलब उसको 10 से 20 गुना ही जितना उसका सालाना इनकम है उतना ही बीमा दिया जा सकता है। ई विक्रय, इंटरनेट के माध्यम से पॉलिसी का जो क्रय विक्रय होता है उसको ई विक्रय कहते हैं। जोखिम का पुल, जैसे शुरू में हम लोग पढ़े थे कि व्यापारी वर्ग जो है पूरा टेंशन में रहता था कि हमारा सामान का क्या होगा, हमारा पूंजी का क्या होगा, तो वो लोग जो है एक जगह अपना एक फंड बना लिए जिससे कि किसी भी बुरे समय में जो है आ, हमारा जो है मदद हो सके। मतलब एक जैसा खतरा था तो एक जगह सब लोग एकत्रित हो गए और एक फंड का निर्माण किए, यही जोखिम का पुलिंग कहलाता है। मंतव्य, कस्टमर और बीमा कंपनी का मन एक हो जाना ही मंतव्य है। मुद्रास्फीति, किसी भी वस्तु या सेवा का मूल्य जो है बढ़ जो जाता है उसी को कहते हैं मुद्रास्फीति या महंगाई। तथ्य अन्वेषण, ग्राहक को क्या आवश्यक है, किस तरह का बीमा देना है, इसकी जानकारी लेना ही तथ्य अन्वेषण कहलाता है। अधिक कमीशन प्राप्त करने के लिए agent जो है पुराना पॉलिसी को बंद करवा के, मतलब सरेंडर करवा के नया पॉलिसी का जो सुझाव देता है उसको हम लोग कहते हैं मंथन। बोनस, कंपनी जो सालाना अपना बिजनेस में जो मुनाफा कमाती है उसमें अपने कस्टमर को मुनाफा में बंटवारा करती है, मतलब मुनाफा का कुछ भाग जो कस्टमर को देती है उसी को कहते हैं हम लोग बोनस।
सहभागिता योजना मतलब जिसमें कंपनी के लाभ होने से कस्टमर को लाभ होता है और कंपनी के हानि होने से कस्टमर को हानि होता है, ऐसा पॉलिसी सहभागिता योजना के अंतर्गत आता है, जिसमें आजीवन बीमा, बंदोबस्ती बीमा या धन वापसी बीमा होता है। गैर सहभागिता बीमा जिसमें कि बोनस का कोई फायदा कस्टमर को नहीं मिलता है, उसको कहते हैं गैर सहभागिता बीमा, जैसे यूलिप, मियादी बीमा या शुद्ध बंदोबस्ती बीमा। मियादी बीमा हम लोग अवधि बीमा को कहते हैं। अब हम लोग आते हैं I R D A I B, जिसका कि फुल फॉर्म है insurance regulatory development authority of India. इसको हिंदी में कहते हैं बीमा विनियामक नियामक विकास प्राधिकरण। इसका स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में किया गया। यह जो है बीमा कंपनी पर नियंत्रण रखता है और agent का सारा का सारा नियम कानून, मतलब कुल मिलाकर यह बोल सकते हैं बीमा संबंधित कोई भी जो बात होगा उसका निर्णय जो है इरडा ही करती है। सेबी जो है शेयर मार्केट पर नियंत्रण रखती है, R B R B I bank पर नियंत्रण रखती है। उपखंड, उपखंड हुआ कि अधिक जोखिम वाले व्यक्ति पर अलग से शर्त लगाना। जैसे कोई व्यक्ति, अगर कोई महिला गर्भावस्था में है तो हम लोग जानते हैं कि कभी-कभी बच्चा होने के दौरान महिले, महिला की मृत्यु हो जाती है, तो अगर गर्भावस्था में अगर कोई महिला अपना बीमा कराना चाहेगी तो उसको एक क्लाउज जोड़ दिया जाता है कि अगर गर्भ, अगर प्रसव पीड़ा के दौरान अगर इनकी मृत्यु हो जाती है, इनको डेथ क्लेम नहीं मिलेगा। उसी तरह से अगर कोई व्यक्ति पुलिस में है तो उसको ये लगा दिया जाता है क्लाउज कि अगर आप गोली के से मारे जाते हैं तो आपको डेथ क्लेम नहीं मिलेगा। मतलब अलग से कुछ शर्त जोड़ देना कि इस शर्त के अधीन आपको बीमा दे रहे हैं। आप जैसे कोई पैराग्लाइडिंग करता है तो उसमें लिख दिया जाएगा कि अगर पैराग्लाइडिंग आप करते हैं उस दौरान जो है पर्वत से टकरा गया, ऐसा कुछ अनहोनी हो गया तो आपको रिस्क, रिस्क कवर नहीं मिलेगा। उसी को कहते हैं उपखंड। अब उसके बाद आते हैं हम लोग N A V। Share market में जो है एक शेयर का जो मूल्य होता है, एक शेयर यूनिट का जो मूल्य होता है उसको एनएवी कहते हैं। आस्थगन तिथि जिसको कहते हैं वेस्टिंग एज। अगर कोई नाबालिग बच्चा अपना बीमा लिया है तो जिस डेट को उसका 18 वर्ष होता है, मतलब जिस डेट में वह बालिग हो जाता है, <coughs> उसको कहते हैं आस्थगन तिथि। जोखिम प्रतिधारण, कोई बहुत बड़ा परिवार है, राजा है, उसको हम लोग जाके बताएँ कि 2 लाख का बीमा आप ले लीजिए और अगर आपका, आपका, आपके साथ कोई दुर्घटना हो जाता है तो आपके बच्चे को 2 लाख रुपया मिलेगा, जिससे कि उनका भविष्य सुरक्षित होगा। तो वो सीधा बोलेगा यार हम अरबों में खेलते हैं, 2 लाख 4 लाख से मेरे बच्चे का कोई असर नहीं होना है, मेरा जो भी होगा हम देख लेंगे। मतलब क्या हुआ कि उसको अपना भविष्य जो है लगता है कि मेरे पास इतना पूंजी है, इतना संपत्ति है कि मेरे भविष्य में किसी भी व्यक्ति को, किसी भी संतान को कोई दिक्कत होगा नहीं, तो इसलिए वह अपना बीमा नहीं कराता है। उसको कहते हैं जोखिम प्रतिधारण।
और एक होता है कि जिसको गए समझाए और वह बीमा ले लिया तो वो हुआ जोखिम का हस्तांतरण, मतलब अपना जोखिम कंपनी को दे दिया, दूसरे व्यक्ति को या कंपनी को दे दिया, उसको कहते हैं जोखिम हस्तांतरण। जोखिम हस्तांतरण ही बीमा कहलाता है। लॉक इन अवधि, यूलिप या अन्य कोई प्लान ऐसा होता है जिसमें कि यह बताया जाता है कि पाँच साल तक आप पैसा नहीं निकाल सकते हैं, उसी को कहते हैं लॉक इन अवधि, मतलब इस बीच में आप पैसा को कुछ छू नहीं सकते हैं। निर्विवादिता का खंड, कोई भी पॉलिसी अगर तीन साल तक चल गई तो उस पॉलिसी को बीमा कंपनी अपने तरफ से बंद नहीं कर सकती है। अगर गलत भी सेलिंग हो गया, जिस व्यक्ति को पॉलिसी नहीं भी मिलना था और उसको पॉलिसी अगर मिल गया तो भी बीमा कंपनी अपने तरफ से उस पॉलिसी को बंद नहीं कर सकती है। इसी को हम लोग कहते हैं निर्विवादिता का खंड। धारा 45 में आता है, उतना आवश्यक नहीं है, सीधा दो धारा याद रखना, नामांकन का उनचालीस, समानुदेशन का अड़तीस, और रहा तो ये पूछता उतना नहीं है। एक हुआ अप्रत्यक्ष विपणन। विपणन मतलब होता है बिजनेस, व्यापार। किसी दूसरे व्यक्ति के माध्यम से जब अपना सामान हम बिकवाते हैं तो इसको कहते हैं अप्रत्यक्ष विपणन। जोखिम के घटक, किसी भी व्यक्ति का जब जन्म हुआ है तो मृत्यु निश्चित है, होगा ही, लेकिन कब होगा ये किसी को पता नहीं है। यही अनिश्चित समय का जो है, मृत्यु का जो है, अनिश्चित समय का जो है हम इंश्योरेंस करते हैं। उसके बाद हुआ विशुद्ध जोखिम, ऐसा जोखिम जिसमें कि धन हानि होना एकदम तय है, जैसे कि बाढ़ आ गया, सुनामी आ गया, तो हम लोग के बस से बाहर की बात है, जिसको हम नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। वित्तीय जोखिम, पैसा से संबंधित जोखिम, तो पैसा अगर मेरे पास है तो हमारा यह निर्णय होगा कि भाई हम किसको देंगे, कहाँ पैसा वापस आने का संभावना है, कहाँ संभावना नहीं है। तो वित्तीय जोखिम को हम लोग जो है नियंत्रित कर सकते हैं, मतलब आर्थिक नुकसान का जो है हम लोग इसको मैनेजमेंट कर सकते हैं। भारण, अगर कोई व्यक्ति बोनस वाला पॉलिसी लेता है तो बीच बीच में चूंकि वह पैसा भी देता है और उसको पैसा वापस भी मिलते रहता है, तो कंपनी को तो इसमें बहुत दिन तक पैसा उसका रखने का जो है टाइम नहीं मिल पाता है इसमें, और उसको मैच्योरिटी क्लेम भी अच्छा देना है, तो इससे कुछ और जो है पॉलिसी में थोड़ा सा और जो है पैसा जोड़ के अलग से, चूंकि कस्टमर को बोनस देना होता है तो अलग से पैसा और ज़्यादा लिया जाता है, अलग से वजन दिया जाता है, उसी को कहते हैं भारण। अंतरिम बोनस, जो कंपनी हर साल घोषणा जिस बोनस का करता है, अपने लाभ का जो है घोषणा करता है कि भाई इसमें जो है कस्टमर को इतना हम पैसा वापस दे रहे हैं बोनस के रूप में, उसको कहते हैं अंतरिम बोनस। और पंद्रह वर्ष में जो एक बार घोषणा होता है बोनस का, उसको कहते हैं अंतिम बोनस।
संचयी जमा, समय पूरा होने पर बैंक मूलधन और ब्याज देता है। ब्याज इसमें तिमाही में जोड़ा जाता है, रेकरिंग आम बो, बोलचाल में जो है गांव घर में भी बोला जाता है। KYC, know your customer, PAN card Aadhaar card के माध्यम से जो है अपने कस्टमर के बारे में जो कंपनी पता लगाती है कि कौन व्यक्ति है, क्या घर है, क्या नाम है, उसी को केवाईसी कहते हैं। बीमा अधिनियम 1938, बीमा कंपनी का नियमन मतलब से कि नियंत्रण एवं एजेंटों का लाइसेंसीकरण और कमीशन जो है निर्धारित इसी के अंतर्गत होता है, बीमा अधिनियम 1938 के अंतर्गत। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, इसको हम लोग हिंदी में कहते हैं काला धन कानून। यह पूछता है कि कब आया है, तो काला धन कानून 2002 में आया था। इसका मूल उद्देश्य था कि कर चोरी पर लगाम लगाना। तो कर चोर कौन होता है? बड़ा बड़ा व्यापारी, बिजनेसमैन लोग। और रोकना कौन चाहता है? सरकार चाहती है। तो 2002 को याद रखने के लिए हम लोग आसान भाषा में कर सकते हैं कि कर चोर क्या चाहेगा कि हम चोरी करें और सरकार चाहेगी कि नहीं करने दें। तो दोनों, सरकार के पास दो हाथ, कर चोर के पास दो हाथ, तो दोनों जो है आपस में, चूंकि दोनों का विचार अलग अलग है तो दोनों में लड़ाई हो जाएगा। तो दोनों दो दो हाथ करेंगे तो कर चोर जो चाहेगा कि हम चोरी करें और गवर्नमेंट चाहेगी कि चोरी आपको करने नहीं दें। तो दोनों तरफ से दो दो हाथ होता है, जिससे कि 2002 काला धन कानून 2002 में मतलब दोनों लड़ रहा है, दो हाथ से कर चोर और दो हाथ से सरकार। ये पूछता है हमेशा काला धन कानून कब आया? 2002 में। फ्री लुक पीरियड, पॉलिसी दस्तावेज मतलब बॉन्ड पेपर प्राप्त होने से 15 दिन के अंदर संतुष्ट न होने पर बॉन्ड पेपर लौटाकर पैसा 100% जो वापस ले सकता है कस्टमर, उसी को कहते हैं फ्री लुक पीरियड। त्वरित वार्षिकी, वार्षिकी मतलब पेंशन होता है, मतलब पैसा देने के महीने से ही पेंशन मिलने लगना, एन्युटी मिलने लगना ही त्वरित वार्षिकी हुआ। और विलंबित वार्षिकी कि अभी हम पैसा दे रहे हैं और हमको इतने दिन के बाद जो है आप जो है पेंशन देना शुरू कर दीजिएगा, तो इसको कहते हैं विलंबित वार्षिकी। वास्तविक जरूरत या आवश्यकता, जो व्यक्ति का एकदम बेसिक नीड है, जैसे रोटी कपड़ा और मकान किसी भी व्यक्ति को चाहिए, तो इसको हम लोग कहते हैं वास्तविक जरूरत। और इसके अलावा जो भी जरूरत है, विलासिता का जो साधन है, जैसे मोटर कार, हवाई सफ़र या कहीं सैर सपाटा, जिसका कि आवश्यकता है नहीं लेकिन हाँ होना चाहिए लाइफ में, मतलब विलासिता का जो भी साधन है उसको हम लोग कहते हैं आभासी आवश्यकता। <clears throat> अल्प अवधि आवश्यकता, इसमें जो है, जैसे कि बचपन में हम लोग पतंग उड़ाया करते थे और बहुत सारे जो है खेल खिलौना थे, अगर उस समय अगर हमारा कोई वो ले लेता तो हम लोगों को बहुत उसमें तकलीफ़ होता था। लेकिन आज अगर पतंग खेल खिलौना कोई ले भी ले या दे भी दे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मतलब ऐसा चीज़ जिसका कुछ समय के लिए आवश्यकता हो उसको कहते हैं अल्प अवधि आवश्यकता, और ऐसा चीज़ जिसका कि लंबे समय, जैसे पैसा का, घर का, खाना का, इसका आवश्यकता कभी घटता नहीं है, इसको हम कहते हैं दीर्घ अवधि आवश्यकता। लाभ चित्रांकन, पॉलिसी से मिलने वाला क्या कस्टमर को क्या लाभ होगा, उसको क्या पैसा देना होगा या agent का इसमें क्या कमीशन होगा, सारा का डिटेल जिसमें लिखा होता है उसी को कहते हैं लाभ चित्रांकन। स्विचिंग, यूलिप के पॉलिसी में एक फंड से दूसरे फंड में जो है इतना इम्पोर्टेंट है नहीं, फिर भी यूलिप का अगर कभी आप यूलिप प्लान किसी को बेचते हैं या लेते हैं तो उसमें एक फंड से दूसरे फंड में पैसा का हस्तांतरण कराना ही स्विचिंग कहलाता है। जैसे कि ग्रोथ फंड से जो है सिक्योर फंड में, बॉन्ड फंड में हम दे देते हैं तो उसको स्विचिंग कहते हैं। एक हुआ उसके बाद प्रकटीकरण, मतलब कस्टमर के द्वारा प्रस्ताव पत्र में सारा का सारा बात का तथ्य का जानकारी दे देना कंपनी को ही प्रकटीकरण कहलाता है। वैध संविदा, मतलब ऐसा पॉलिसी जिसका कि जब हम क्लेम लेने के लिए गए, डेथ क्लेम हो या मैच्योरिटी क्लेम हो या सरेंडर करने गए, तो बीमा कंपनी बिना किसी क्वेश्चन किए हुए उसका क्लेम का सेटलमेंट कर देता है, मतलब पैसा हमको दे देता है, उसको कहते हैं वैध संविदा। शून्यीकरण संविदा है कि अगर हम झूठ बोल के कोई पॉलिसी लिए हुए हैं, हमको वो पॉलिसी नहीं मिलना चाहिए था, फिर भी हम छुपा के तथ्य को छुपा करके वो पॉलिसी लिए हुए हैं, बीमा कंपनी उसको जो है तीन साल के अंदर कभी भी रद्द कर सकती है। तो अगर कोई बीमा जो है उसमें पैसा निकलने में किसी तरह का विवाद हो गया तो उस उस बीमा को हम लोग शून्यीकरण संविदा कहते हैं। अवार्ड, लोकपाल जो है अपना निर्णय जो देती है, निर्णय को ही हम लोग अवार्ड कहते हैं। लेवल प्रीमियम, पूरे बीमा अवधि में किस्त का जो है वैल्यू, इस साल जो किस्त दिए वही हर साल देना है, मतलब एक ही जैसा किस्त हर साल देना है, लेवल प्रीमियम कहते हैं। नो क्लेम बोनस, यह होता है स्वास्थ्य बीमा में। सालाना मान लिया जाए चार लाख का हमारा इंश्योरेंस था, मेडिकल इंश्योरेंस, अगर हमारा कुछ हम मेरे साथ दुर्घटना होती है तो हम लोग का चार चार लाख का इंश्योरेंस बीमा कंपनी के द्वारा करवाया हुआ और चार लाख तक का इलाज बीमा कंपनी को कराना होगा। और अगर हम साल में बता रहे हैं कि हमको कोई भी तरह का मेडिकल ज़रूरत नहीं पड़ा तो चार लाख तो बीमा कंपनी का बचत हुआ। तो हर साल हमारे रिस्क कवर में जो है स्वास्थ्य बीमा का जो है क्राइटेरिया बढ़ा दिया जाता है। इसी कहते हैं नो क्लेम बोनस। चूँकि कस्टमर जो है क्लेम नहीं किया, इसके लिए इसका मतलब उसका और थोड़ा सा बीमा का जो है सुरक्षा बढ़ा देना और उसका कोई भी किस्त नहीं बढ़ाना।
अतिरिक्त फंड, सारा खर्चा करने के बाद जो बच जाता है उसको कहते हैं हम लोग अतिरिक्त फंड। मानक आयु प्रमाण पत्र और गैर मानक आयु प्रमाण पत्र। सबसे पहले हम लोग जानते हैं आयु प्रमाण पत्र किसको कहते हैं। आयु प्रमाण पत्र वह हुआ जिससे कि यह पता लग सके कि हमारी उम्र कितनी है। तो इसको हम लोग दो भाग में बांटते हैं, जिसे सरकार द्वारा मान्यता है और जिसको, जिसमें जो है पूरा का पूरा डेट ऑफ बर्थ, महीना, दिन और वर्ष लिखा हुआ है, उसको कहते हैं मानक आयु प्रमाण पत्र। और जिसमें जो है इस दोनों चीज़ में कोई एक चीज़ नहीं हो उसको कहते हैं गैर मानक आयु प्रमाण पत्र। मानक आयु प्रमाण पत्र में हम लोग PAN card, driving licence, passport, school college का प्रमाण पत्र, बैप्टिस्ट प्रमाण पत्र मतलब जो चर्च में शादी होता है वो प्रमाण पत्र, विवाह प्रमाण पत्र, नगर निगम द्वारा जारी जन्म प्रमाण पत्र, इस सभी को स्टैंडर्ड एज प्रूफ या मानक आयु प्रमाण पत्र कहते हैं, क्योंकि इस सभी को सरकार द्वारा मान्यता है और सभी में डेट ऑफ बर्थ पूरा का पूरा लिखा हुआ होता है। और गैर मानक आयु प्रमाण पत्र में voter I card, ration card, panchayat का प्रमाण पत्र, हलफनामा और कुंडली होता है, जिससे कि जो हम आप हमको पूछिएगा कि आपका एज कितना, हम बोलेंगे 108 वर्ष। आप नहीं मानिएगा, हम अपने हाथ से लिख के दे देंगे, तो इसका कोई वैल्यूशन नहीं है, लेकिन हाँ इसको भी माना जाएगा प्रमाण पत्र ही। एक हुआ इसमें voter I card. Voter I card इसलिए गैर मानक है, उसको सरकार से मान्यता है, लेकिन उसमें जन्म तिथि पूरा का पूरा लिखा हुआ नहीं होता है, सिर्फ वर्ष का जिक्र होता है, इसलिए हम लोग इसको गैर मानक आयु प्रमाण पत्र मानते हैं। उसके बाद key man insurance. Key man insurance उसको कहते हैं अगर किसी भी कंपनी के प्रमुख, की मैन का हिंदी ही होता है प्रमुख व्यक्ति, मतलब कंपनी के प्रमुख व्यक्ति का बीमा जिसमें हम लोग करते हैं उसको की मैन इंश्योरेंस कहते हैं। इसमें किस्त जो है कंपनी देती है और अगर की मैन के साथ किसी तरह का समस्या दुर्घटना होता है तो बीमा राशि भी की कंपनी को मिलता है, ना कि की मैन के परिवार को, प्रमुख व्यक्ति के परिवार को। इसको समझने के लिए हम लोग उदाहरण लेते हैं कि अगर रिलायंस कंपनी है तो उसका मालिक अंबानी है। अगर रिलायंस कंपनी का 200 कर्मचारी मर जाए या छुट्टी पे चला जाए तो उससे कंपनी पे क्या असर होगा? कोई विशेष असर नहीं होगा, उसके बदले में 200 व्यक्ति का नियुक्ति कर लिया जाएगा। और वही अगर अंबानी के साथ किसी तरह का दुर्घटना हो जाए तो उससे क्या होगा कि कंपनी का ब्रेन ही खत्म हो जाएगा, जिससे कि कंपनी को बहुत बड़ा नुकसान होगा। तो कंपनी में जो है अंबानी का जो बीमा हम लोग करते हैं या कोई बहुत बड़ा मैनेजर होगा उसका, उसका जो बीमा करेंगे उसको हम लोग कहेंगे की मैन इंश्योरेंस। इसमें सारा का सारा जो है बीमा का पैसा कंपनी देती है और क्लेम भी कंपनी को ही मिलता है, ना कि की मैन के परिवार को।
एक हुआ विवाहित महिला संपत्ति अधिनियम 1874, इसको शॉर्टकट में एम डब्ल्यू पी कहते हैं, मैरिज वुमेन प्रोटेक्शन एक्ट। इसके अंतर्गत पॉलिसी का जो मालिक होता है, पॉलिसी पुरुष का होता है, लेकिन डेथ क्लेम और मैच्योरिटी क्लेम पे, परिपक्वता दावा और मृत्यु दावा पे पूर्णतः पत्नी और बच्चे का अधिकार होता है, ना कि उस व्यक्ति का। और अगर पत्नी और बच्चा भी नहीं रहता है तो सारा का सारा पैसा सरकार का हो जाता है। बंधक मुक्ति बीमा, इसको शॉर्ट में कहते हैं M R I, mortgage redemption insurance. यह आवास ऋण के लिए लिया जाता है कि मान लिया जाए कोई व्यक्ति 10 लाख में घर बनाया है और उस भी और पूरा लोन चुकाने में जिस समय 10 लाख का लोन लिया था और उस चुकाने से पहले उस व्यक्ति का अगर मृत्यु हो जाएगा तो भी बैंक जो आके मकान को जो है नीलाम कर देगी, जिससे क्या होगा, उसके बाल बच्चे का भविष्य खतरे में पड़ जाएगा। इसके लिए वह व्यक्ति एम आर आई लिए हुए रहता है, मॉर्गेज रिडम्पशन इंश्योरेंस, जिससे कि अगर उस व्यक्ति का उस दरमियान अगर मृत्यु भी हो जाता है तो उसका जो है लोन माफ हो जाता है और उसके बच्चे पे किसी तरह का प्रतिकूल असर नहीं पड़ता है। तो यही ic 38 का मेन बात था। अगर इतना आप लोग अगर सिंसियरली अगर इसको पढ़ लेंगे तो फाइल मेरे हिसाब से फाइल करने का कोई ज़रूरत मतलब संभावना दूर दूर तक नहीं है। अब इसमें हम लोग समराइज कर लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। अगर इतना किसी को नहीं पढ़ पाते हैं कोई व्यक्ति तो कम से कम क्या पढ़ें ताकि मेरा जो है ज़रूरत पूरा हो जाए। तो हम लोग ऊपर से आते हैं। पहला पेज आप लोग को पूरा का पूरा, चूंकि ये 5 मिनट का मुश्किल से है, हम बताए थोड़ा समय लगा, लेकिन अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा समय लगेगा नहीं। इसको पूरा का पूरा आपको देखना है। उसके बाद एक प्रस्तावक देखना है, प्रस्ताव पत्र देखना है, बीमा धारक, अभिकर्ता, बीमाकर्ता, प्रीमियम, नमिति, इसका धारा, फिर दावा। उसके बाद आपको देखना है परम सद्भावना, क्षतिपूर्ति, बीमा योग्य हित, एफ पी आर, देय तिथि, अनुग्रह अवधि, व्यपगत, पुनर्जीवन, समानुदेशन बहुत आवश्यक है, समर्पण, ऋण, लोकपाल, भौतिक जोखिम, नैतिक जोखिम, इरडा। उसके बाद देखना है आपको KYC, anti money laundering act, इसका इस भी बहुत पूछता है, कालाधन कानून कब पारित हुआ था।
और उसके बाद आपको सीधा पचासी से लेकर नवासी, इससे हमेशा पाँच छः क्वेश्चन रहता है। इसको हम एकदम गौर से पढ़ना। मानक आयु प्रमाण पत्र किसको कहते हैं, गैर मानक कौन हुआ, कीमन इंश्योरेंस कौन हुआ, विवाहित महिला संपत्ति अधिनियम कौन हुआ, बंधक मुक्ति बीमा क्या हुआ। इतना भी अगर हम लोग कर लेते हैं तो बहुत काफ़ी है। बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद, इतने तन्मयता के साथ जो है आपने इस वीडियो को देखा। Thank you.